तो सबसे पहले मैंने लिए एक पुरानी बुक और इसके जो पेज है मैं उसको यूज करने वाली हूँ आप चाहे तो न्यूस पेपर या कोई भी पेपर ले सकते हैं तो अब मैंने इसमें से एक पीस कट कर लिया है और इसका मैं एक रिफिल की हैद से रोल कर लूँगी और एक पेपर स्ट्रॉ बना लूँगी कुछ इस तरीके से लास्ट में हम इसको स्टिक कर देंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा एक पेपर स्ट्रॉ बनके रेडी है इसी तरह से मैंने टोटल 11 स्ट्रॉ बनाके रेडी कर लिये हैं तो अब मैं इन्हें जॉइन करना स्टार्ट करूंगी और हम इसे कुछ इस तरीके से जॉइन करेंगे कि H O M E ये चार लेटर्स बन जाएं तो सबसे पहले मैंने दो स्ट्रॉज को एक साथ अटेच कर दिया है जिसे कि एक लंबी सी स्ट्रॉज बन गई है अब इसके साथ मैं एक और स्ट्रॉज इसके बगल में रख रही तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि यह बाद में हिलेगा या अपनी जगह से इधर उदर भागेगा तो मैंने भी इसको फैविकॉल से स्टिक किया था फैविकॉल ऐसे से और आप देख सकते हैं कि ड्राय होने के बाद बिल्कुल अच्छी तरीकी से फिक्स हो गया है अब यहाँ पे मैंने एच और एम दो लेटर्ऄ बना करें इंको आपस में कुछ इस तरीकी से इसटिक किया है अब हम बना रहे हूँ यह तो इग्यार पर यहाँ यहाँ पीण्विक Church लियं हैं बस आपको एक circle बनाना है बट अगर आप paper से बनाएंगे तो इतना clean वो circle नहीं आएगा क्योंकि paper इतना जादा लचीला नहीं होता है तो इसलिए मैंने हाँ पे एक wire यूज किया है क्योंकि easily round घूम जाएगा तो इस तरीके से पहले मैंने इसको stick कर लिया है सेलो टेप की help से और बाद में मैंने जो बीच बीच में space थी वहाँ पे silicon glue apply कर दिया उसके बाद जब वो ड्राय हो गया तो सारे टेप को remove कर दिया जिससे की इसका शेप अच्छे से fix हो गया है तो अब हमारे सारे letters ready है और अब मैं इसको place कर रही हूं तो कुछ इस तरीके से ह अब बारी इसको paint करने की तो simply मैंने इसको बस एक रही है और रेंज करना है तो वायर वाला पार्ट में जहां भी stick करना है वहां पे मैंने ब्लैक एक्रेलिक कलर लिया और इसे paint कर दिया और यह रही है इसका final look लग रहा है ना बिल्कुल खरीदा हुआ तो next DIY के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ कुछ पुराने शादी के cards जो की मेरे all time favorite waste materials है तो यह थोड़ा सा thick paper है इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ आप चाहें तो इसकी जगा cardboard भी यूज़ कर सकते हैं और अब मैं इसमें से कुछ इस तरह की पतली-पतली strips cut कर ले रही हूँ इसकी width मैंने रखी है 4.5 cm बट यह इतना matter नहीं करता आप किसी भी size का इसको cut कर लीजे और इसको दोनों साइट से मैं पीछे की side fold कर दे रही हूँ तो अब हम इसे अंदर की तरफ stick कर देंगे बट क्योंकि पेपर थोड़ा मोटा है तो इतनी इसली यह stick नहीं होगा इसलिए मैं चोटे-चोटे से cuts लगा दे रही हूं जिससे कि यह अंदर की तरफ अच्छे से stick हो जाए तो आज के जितने भी डियाइवाइस हैं वह मैं अलग-अलग materials को यूज करके बना रही हूं जिससे कि आपके घर का हर waste material किसी ना किसी तरीके से यूज होता रहे तो कुछ इस तरीके से मैंने टोटल चार इस तरह के पीसेज बना के ready कर लिये हैं और अब इन दो पीसेज को मैं आपस में stick कर दूँगी कुछ इस तरीके से 90 डिगरी के एंगल पर और बाकी के जो दो पीसेज हैं उनको भी मैं इस तरह से stick कर लूँगी अब मैंने सेम उसी तरह से कुछ छोटे-छोटे पीसेज भी बनाये थे तो चार पीसेज बनाके मैंने उनको भी इस तरीके से stick कर लिया है अब आज क्योंकि मैं जो भी डियाएवाइस बना रही हूं वो साइज में काफी बड़े हैं तो मेरी टेबल के उपर सारा शूट नहीं हो पा रहा था क्योंकि टेबल मेरी थोड़ी अब मैं इसको ब्लैक कलर से पेंट कर लोगी क्योंकि मेरा अक्रिलिक कलर खतम हो गया था तो मैंने हा पर चॉक पेंट से पेंट किया है अब कोई भी कलर ले लिजए और उससे पेंट कर दीजे और अब मैंने एक छोटा स्कुरीय पीस लिया है और उसको मैं साइड में होंगी अब बीच में मैंने गोल्डन कलर का एक और स्वाइर पीस कट कर लिया है गोल्डन शादी के कार्ट से और उसको स्टिक कर दिया है और हमारा यह डियाइवाय बिल्कुल रेडी है अब आप चाहें तो इसको नेल की हैं कर सकते हैं या फिर मेरी तरह आप इसको डबल सा कि तो नॉविंग ओन तो आर नेक्स्ट यावाय यहां पे मैं एक पेपर ले रही हूं मैंने एफ़ो साइस का एक पेपर ले लिया है कोई भी पेपर आप लेली जे हैं और उस पे मैंने हाँ रहा पे बटरफलाई का शेप ड्रॉघ कर लिया है तो पहले मैंने हाथ से बना से कुछ जो भी कर्व से उनको मैं स्ट्रेट लाइन में कनवर्ट कर दे रही हूं और बीच में भी मैं कुछ इस तरीके की लाइन्स वग्यारा बना दे रही हूं अब इसकी क्लियर इमेज आप लोग को मैं दिखा सको इसके लिए मैंने आप स्केच पैंसे इसको आउटलाइन कर दिया है जरूरी नहीं है आप इसको स्केच पैंसे आउटलाइन करें आप सिंपली पैंसल से बना लेजे अब मैं यहां पर यूज कर रही हूं कुछ कॉफी स्टेर स्टिक्स आप इसकी जगह कोई भी स्टिक यूज कर सकते हैं अब यहां पर हमने जितनी भी लाइन्स ट स्टिक्स को कट कर लेना है तो सरी लाइंस के अकॉर्डिंग हम इन स्टिक्स को कट कर लेंगे और इसके बाद हम इनको आपस में जॉइन करना स्टार्ट करेंगे तो यहां पे मेरी ड्रॉइंग देख्के आपको शायद कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा बट अभी मैंने आधी butterfly ही draw की है क्योंकि इतना बड़ा मेरे पास paper नहीं था कि मैं पूरी butterfly उसमें बना पाती और इतना hard work करने से अच्छा है कि हम smart work करें आधी butterfly मैंने ready कर ली है और इन sticks को हम आधा आधा दो पार्ट में बनाएंगे और बाद में हम दोनों parts को आपस में join कर देंगे तो उससे हमारी पूरी butterfly ready हो जाएगी तो जिस तरह से हमने drawing बनाई है उसी के उपर हम sticks को उसी शेप में रखते जाएंगे और आपस में stick करते जाएंगे और बहुत ही easy यह process है बहुत easily आप इसको बना लेंगे सिर्फ butterfly ही नहीं आप इस तरह के different different shapes बना सकते हैं like tiger का face या कोई भी animal का face तो अब मैंने इस तरह के दो पार्ट बना लिये हैं और इसको में last में stick कर दे रही हूं और हाँ यह में बताना भूल गई कि इस सारी चीजों को मैंने silicon glue से stick किया है आप चाहें तो इसकी जगा glue gun का भी use कर सकते हैं या फिर आप simply favicol का भी use कर सकते हैं उससे लेकिन थोड़ा time लगेगा dry होने में अब मैंने इसको black color से paint कर दिया है और अभी कल ही मैंने अपने नए चैनल पे paint brush guide share की है beginners के लिए तो अगर आपको नहीं पता है कि कौन से brush कब और कहां कैसे use करने है तो आप वो video देख सकते हैं